करियर बनाने का सपना लिए घर से बाहर निकली अंकिता भंडारी की हत्या के आरोप में भले ही कई गिरफ्तारी हो गई हों, लेकिन अब भी कई सवालों के जवाब आने बाकी हैं। अंकिता की मौत की जो कहानी अब तक सामने आई है वही पूरा सच है या फिर इसके पीछे बड़ा रहस्य है, इसे लेकर तमाम किंतु परंतु हो रहे हैं। राजस्व विभाग के एक कर्मचारी की अक्सर रिजोर्ट में मौजूदगी इस हत्याकांड से जुड़े कई सवालों को खड़ा कर रही है। सरकारी कर्मचारी से लेकर सफेद पोश तक के साजिश में शामिल होने का संदेह जताया जा रहा है। ऐसे में आधी रात रिजोर्ट में अंकिता के कमरे वाले हिस्से को बुलडोजर से तोड़े जाने से साक्ष्य मिटाने के प्रयासों के आरोप को भी बल मिल रहा है। ये अलग बात है कि पुलिस तोड़फोड़ से पहले ही साक्ष्य जुटा लेने का दावा कर रही है, लेकिन अंकिता के कमरे का नजारा जांच की पोल खोल रहा है। इस कमरे में घटना के बाद से बेरोक टोक आवाजाही हो रही थी और अंकिता का सामान वहीं पड़ा हुआ है। यहां तक कि 18 सितंबर की रात उसके कमरे में जो खाना पहुंचाया गया वो 9 दिन बाद भी वैसा ही पड़ा हुआ था। यहाँ लगे इलेक्ट्रॉनिक उपकरण भी टूटे पड़े हैं। परिस्थितियां साफ संकेत दे रही हैं कि इस जघन्य हत्याकांड की कड़ियां कुछ और रास्तों से होकर भी गुजरती हैं। फिजा में तैर रहे सवालों के जवाब आने पर इस रहस्य से पर्दा उठ जाएगा। हत्याकांड का राजफाश होते ही अंकिता के कमरे को रातों रात बुलडोजर से तुड़वा दिया गया। ये किसके इशारे पर हुआ और इससे पर्दा अब तक क्यों नहीं उठा? शुरुआत में स्थानीय विधायक से लेकर सरकार तक ने इसका श्रेय जरूर लिया, मगर सवाल उठने शुरू हुए तो सभी ने पल्ला झाड़ लिया। इसी तरह प्रशासनिक अधिकारियों ने भी पहले तोड़फोड़ का आदेश देने का दावा किया, मगर बाद में जिम्मेदारी लेने से पलट गए। अंकिता इसी रिजोर्ट में एक कमरे में रहती थी और रिजोर्ट में बुलडोजर से तोड़फोड़ और आगजनी सिर्फ अंकिता के ही कमरे में की गई। एलसीडी समेत तमाम अन्य सामान को तोड़ने के साथ ही सीसीटीवी कैमरे के तार काट दिए गए, पर्दों में भी आग लगा दी गई। ये सब अंकिता के कमरे में ही क्यों किया गया, ये बड़ा सवाल अभी भी बना हुआ है। अब तक की जांच से साफ है कि अंकिता की हत्या की कहानी वंतरा रिजोर्ट में ही लिखी गई थी। ऐसे में संगीन अपराध से जुड़ाव होने के बाद भी रिजोर्ट में लोगों की आवाजाही बेरोक टोक जारी है। यहाँ पुलिसकर्मी भी तैनात हैं, लेकिन कौन आ रहा है और कौन जा रहा है इससे उन्हें कोई लेना देना नहीं है। पुलिस मौन क्यों है, इस पर सवाल उठ रहे हैं। घटना के सप्ताह भर बाद भी इस रहस्य से पर्दा नहीं उठा है कि रिजॉर्ट में उस दिन कौन वीआईपी मेहमान आए थे। उन्हें अंकिता को स्पेशल सर्विस देने के लिए कहा गया था। यही नहीं, इस रिजॉर्ट में कौन आता है और कौन जाता है ये कहीं दर्ज नहीं होता। इसकी वजह क्या है किसी को नहीं मालूम है। मुख्य हत्या आरोपित पुलकित आर्य का कहना है कि घटना वाली रात अंकिता ने उसका मोबाइल चिला नहर में फेंक दिया था।
इसके बाद आरोपितों ने अंकिता को नहर में धक्का दिया, जबकि अंकिता के दोस्त पुष्प का कहना है कि अंकिता का मोबाइल बंद होने के पौने घंटे बाद उसकी पुलकित से मोबाइल पर बात हुई। दूसरी तरफ अंकिता का शव मिल गया और मगर उसके मोबाइल को लेकर स्थिति साफ नहीं हुई है। कुल मिलाकर परिस्थितियां दोनों के मोबाइल को लेकर झोल की तरफ संकेत कर रही हैं। 18 सितंबर को वीआईपी मेहमानों के जाने के बाद पुलकित आधे घंटे तक अंकिता के कमरे में था। उस दौरान लगातार अंकिता के रोने और चिल्लाने की आवाज आती रही, मगर ये सब अब तक साफ नहीं हो पाया है कि इस दौरान अंकिता के साथ क्या हुआ था।